Myself doctor Dinesh Bhutada. आज मैं आपको पिंपल्स के लिए, चेहरे पे जो पिंपल्स आते हैं उसके लिए क्या केयर लेना बताने जा रहा हूँ। पिंपल्स के लिए दिन में चार पाँच बार चेहरा धोइए, कोई भी ऑयल बेस्ड कॉस्मेटिक्स मत लगाइए और प्रॉपर ट्रीटमेंट के द्वारा आप अपने पिंपल्स कम कर सकते हो और पिंपल्स से बच सकते हैं। Skin rejuvenation treatment, cryoslush therapy के माध्यम से आप अपने पिंपल्स कम कर सकते हो। तो इसलिए दोस्तों, पिंपल्स के लिए आपको दिन में पाँच बार चेहरा धोना है और एंटी एक्ने क्रीम लगाना है और प्रिकॉशन भी लेना है। Thank you. Myself doctor Dinesh Bhutada, I am a dermatologist, cosmetologist, trichologist and laser specialist. आज मैं आपको धूप से जो स्किन अपनी टैन होती है उससे बचने के लिए क्या करना चाहिए वो बताने जा रहा हूँ। आपसे आपकी अगर स्किन आपकी स्किन की टैनिंग होती है तो आपको धूप से बचना चाहिए। जब भी धूप में जाते हो तो आपको सनस्क्रीन लोशन लगाना बहुत ज़रूरी है। सनस्क्रीन लोशन के साथ आपको स्कार्फ या फिजिकल एंड केमिकल सनस्क्रीन के साथ स्कार्फ भी लगाना बहुत ज़रूरी है। तो धूप से बचिए जिससे अपनी स्किन टैन नहीं होगी और साथ में ओरल एंटी और oral anti oral oral sunscreen tablets लेनी ज़रूरी है, जिसमें अंटॉक्सिड एच सी ए नाम की गोली है, जिसके सेवन करने से आप धूप की एलर्जी से बच सकते हैं। तो धूप से बचने के लिए धूप से बचिए, स्किन टैन मत होने दीजिए और टैन होने के पश्चात उसको विटामिन सी सीरम और एंटी पिगमेंटिंग क्रीम लगा के कम कीजिए। धन्यवाद। Hello friends, myself doctor Dinesh Bhutada, practicing as a dermatologist, cosmetologist, trichologist and laser specialist. दोस्तों, मैं आज आपको आंखों के नीचे जो कालापन आता है, आंखों के नीचे जो कालापन और झुर्रियाँ आती है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। बहुत से बार ऐसा देखा जाता है जिन लोगों के आंखों के नीचे कालापन होता है उसमें मुख्यतः पहला कारण होता है अनुवंशिकता। अगर उनकी फैमिली हिस्ट्री पूछी जाए तो उनके माता पिता की भी आंखों के नीचे काला होता है। दूसरा कारण होता है हीमोग्लोबिन की कमतरता। हीमोग्लोबिन की कमतरता की वजह से भी आंखों के नीचे काला आता है। और तीसरा कारण होता है तान तनाव। जनरली तान तनाव की वजह से और हीमोग्लोबिन की कमतरता की वजह से जो कालापना आता है उसे हम पूरी तरह से उस पर उपचार करने से कम कर सकते हैं। लेकिन जो अनुवंशिक कालापना होता है आंखों के नीचे उसे हमें योग्य उपचार, दवा गोली के साथ योग्य ट्रीटमेंट, जिसे हम एक्यूजल ट्रीटमेंट कहते हैं, वो करना ज़रूरी है। एक्यूजल ट्रीटमेंट के माध्यम से जो कालापना आंखों के नीचे एक जगह रहता है वहाँ का लिम्फेटिक ड्रेनेज के माध्यम से हम वो कालापना वहाँ से कम कर देते हैं और वो कालापना पूरा चले जाता है। आपने आपको सात से आठ ट्रीटमेंट में कोई भी काला आंखों के नीचे कालापना होता है एक्यूजल के माध्यम से और योग्य दवाइयों के माध्यम से हम उसे पूरा कम कर सकते हैं। धन्यवाद। नमस्कार मित्रों, मी Dr Dinesh Bhutada, त्वचारोग तज्ज्ञ, केश उपचार तज्ज्ञ, लेसर तज्ज्ञ। आज मी तुम्हाला वांगबद्दल माहिती देणार आहे। बऱ्याच स्त्रियांना तुम्ही बघितले असेल त्यांच्या गालावर पुरुषांच्या आणि स्त्रियांच्या चॉकलेटी चट्टे येतात, त्याला आपण वांग म्हणतो। वांग व्हायचे मूळ कारण आहेत आपल्या शरीरामध्ये हार्मोनल इम्बॅलन्स। हार्मोनल इम्बॅलन्स झाल्यामुळे वांग होतो आणि बऱ्याचदा उन्हात गेल्यामुळं आणि ताणतणावामुळं वांग वाढतो। वांगमध्ये अशी टेंडन्सी असते, ब वांग बरा झाला तरी त्याच्यामध्ये रिकरन्सची शक्यता भरपूर असते। म्हणून वांगची योग्य ट्रीटमेंट करा, वांगचे प्रिकॉशन्स घ्या आणि त्याप्रमाणे आपण वांगला वाचू शकतो। ट्रीटमेंटसाठी skin rejuvenation treatment, glycolic peeling ह्याचा उपयोग करून आपण वांग कमी करू शकतो। त्याचबरोबर उन्हाची काळजी घेऊन आणि आपले ताणतणाव कमी करून आपण वांगला येण्यापासून प्रिव्हेंट करू शकतो। म्हणून मित्र, वांग पूर्णपणे बरा होऊ शकतो आणि त्याला आपण नियंत्रणात पण ठेवू शकतो। धन्यवाद।
हेलो दोस्तों, मैं Dr Dinesh Bhutada, त्वचा रोग तज्ञ, केश विकार तज्ञ, लेसर तज्ञ। आज मैं आपको सफ़ेद दाग की बीमारी का इलाज बताने जा रहा हूँ। कई बार कई लोगों में ऐसी भावना है कि सफ़ेद दाग ठीक नहीं होता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। सफ़ेद दाग पूरी तरह से अच्छा हो सकता है अगर उसका सही इलाज किया जाए। हमें तो पहले ये देखना चाहिए, कोई भी इंसान में सफ़ेद दाग आता है तो उसके आने का कौन सा कारण है। कई जनों का ऐसी ऐसा भी भ्रम है कि सफ़ेद दाग अनुवंशिक है, लेकिन सफ़ेद दाग बिल्कुल अनुवंशिक नहीं रहता है। कई बार अपने शरीर में जो मेलानिन पिगमेंट रहते हैं, वो मेलानिन पिगमेंट के खिलाफ कुछ एंटीबॉडीज़ तैयार हो जाते हैं और वो मेलानिन पिगमेंट काम करना छोड़ देते हैं, इसकी वजह से सफ़ेद दाग आ जाते हैं। इसका सही इलाज करते हैं और मेलानिन पिगमेंट को अपन एक्टिव करते हैं तो सफ़ेद दाग पूरी तरह से अच्छा हो जाता है। PUVA therapy, cryotherapy, excimer lasers and punch grafting, यह कई ट्रीटमेंट के माध्यम से हम सफ़ेद दाग को पूरी तरह से अच्छा कर सकते हैं। धन्यवाद। मित्र हो, मी Dr Dinesh Bhutada, त्वचारोग तज्ञ, केशविकार तज्ञ, सौंदर्य तज्ञ व लेसर तज्ञ। मित्र हो, आज मी तुम्हाला गजकरण, फंगल इन्फेक्शन ह्याबद्दल माहिती देणार आहे। आज आपल्या देशामध्ये मागच्या दोन वर्षापासून गजकरण खूप जोरात फ-, फैलत आहे आणि ह्या गजकरणाचं मूळ कारण काय आहे आणि गजकरण आपल्या कमी झाल्यानंतर तो वापस काय येतो आणि तो न येण्यासाठी काय करायचं ह्याबद्दल माहिती देणार आहे। गजकरणाचं बऱ्याचदा असं होतं की आपण मनानेच ट्रीटमेंट करतो किंवा औषध उपचार पूर्ण न केल्यामुळे गजकरण तात्पुरता कमी होतो आणि वापस येतो। गजकरण आपल्याला कायमस्वरूपी कमी करायचं असेल तर आपल्याला चार महिने उपचार करणं जरुरी आहे। जरी पंधरा दिवसाच्या आतच आपल्याला फरक पडत असेल तरी पूर्णपणे आपल्या शरीरातनं फंगस काढण्यासाठी चार महिने उपचार करणं जरुरी आहे आणि त्वचारोग तज्ज्ञांच्या सल्ल्यानुसारच उपचार करावे। मनाने कोणतेही औषधं लावू नये जेणेकरून गजकरणाचे साईड इफेक्ट होणार नाही। धन्यवाद। नमस्कार, मी Dr Dinesh Bhutada, त्वचारोग तज्ज्ञ, केश उपचार तज्ज्ञ, सौंदर्य तज्ज्ञ व लेसर तज्ज्ञ। मित्रो, आज मी तुम्हाला सुरंजी, सुरमी याबद्दल माहिती देणार आहे। बऱ्याचदा ही सुरमी, सुरंजी हे स-, हा शब्द सगळ्यांना माहिती असतो। आपल्या छातीवर, पाठीवर, पोटावर आणि बऱ्याचदा मानेवर सुद्धा पांढरे आणि चॉकलेटी चट्टे आढळतात। हे पांढरे आणि चॉकलेटी चट्टे काही नसून सुरंजी असते। सुरमी म्हणजे हे एक सुपरफिशियल फंगल इन्फेक्शन आहे। ज्या लोकांना खूप घाम येतो त्या लोकांना ह्या सुरमीचं प्रमाण आढळतो। पण बऱ्याचदा त्याच्यावर उपचार न केल्यामुळे किंवा सुरमी बऱ्याचदा पांढऱ्या डागासारखी आढळतात, आढळते म्हणून लोकं बऱ्याचदा त्याला कोड पांढरे डाग समजतात। पण हे अँटी, ह्याला अँटीफंगल ट्रीटमेंटद्वारे आपण सुरंजी पूर्णपणे कमी करू शकतो। सुरंज, सुरमी कमी करण्यासाठी आपल्याला किटोकोनाझोल साबणचा वापर करणं जरुरी आहे, किटोकोनाझोल लोशनचा वापर करणं जरुरी आहे। बरोबरच किटोकोनाझोलची गोळी घेतल्याने आपण आपली सुरंजी कमी करू शकतो। सुरमी कमी झाल्यानंतरही काही दिवस आपल्याला साबणचा वापर करणे जरुरी आहे, जेणेकरून सुरमी येणार नाही। धन्यवाद।